हेलो दोस्तों, मैं प्रमोद कुमार फिर से आपका CHANAKYA PRATIYOGITA ACADEMY में स्वागत करता हूं। आज हम संविधान के अंदर एक बहुत महत्वपूर्ण टॉपिक लेकर के आए हैं जिसका नाम है निर्वाचन आयोग। देखते हैं आज निर्वाचन आयोग से संबंधित क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन हमारा बनता है, निर्वाचन आयोग संविधान के किस भाग के अंतर्गत आता है? तो आपको मैं बता दूं कि संविधान के अंदर मूल संविधान में 22 भाग थे जिसमें 395 आर्टिकल्स थे। तो जो हमारा निर्वाचन है आयोग संविधान के भाग 15 के अंतर्गत तथा आर्टिकल्स की बात करें तो आर्टिकल 324 से 329 के अंतर्गत आता है। देखते हैं अगला क्वेश्चन, मतदान करना किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? तो मतदान करना हमारा आर्टिकल 326 के अंतर्गत आता है। और मतदान करना किस प्रकार का अधिकार है, ये क्वेश्चन कई बार आया है। तो मतदान करना हमारा संवैधानिक अधिकार है, अगर संवैधानिक ऑप्शन में ना हो तो हमारा राजनैतिक अधिकार है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन में, मतदान के दौरान उंगली पर लगाने के लिए किस स्याही का प्रयोग किया जाता है? तो आपने देखा होगा कि जब आप मतदान करने जाते हैं तो आपके वहां पर संस्थान पर उंगली पर एक इंक लगाई जाती है जिसका नाम होता है सिल्वर नाइट्रेट। जैसे ही सिल्वर नाइट्रेट आपकी बॉडी से टच होती है, सूखने के बाद वो सिल्वर नाइट्रेट सिल्वर क्लोराइड में बदल जाती है। तो इसका आंसर है हमारा सिल्वर नाइट्रेट, और किस में बदल जाती है? सिल्वर क्लोराइड में बदल जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं हम, निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष की नियुक्ति कौन करता है? तो निर्वाचन आयोग जो होता है, निर्वाचन आयोग के अंदर निर्वाचन आयुक्त होता है जो कि इसका एक सर्वोच्च पद माना जाता है। निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति हमारी राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। तो इसका त्याग पत्र और शपथ सभी काम कौन करता है? हमारा राष्ट्रपति करता है। बात करते हैं EVM का पूरा नाम क्या है। तो ये एक आम क्वेश्चन है, सभी को ज़्यादातर पता है। EVM का पूरा नाम इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, जिसका डिज़ाइन 1980 में एम बी हनीफ नाम के व्यक्ति ने करा था। और EVM का प्रयोग करने वाला प्रथम राज्य हमारा केरल था, जो कि विधानसभा के चुनाव में किया गया था। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मतदान दिवस कब मनाया जाता है? तो मतदान दिवस हमारा 25 जनवरी को मनाया जाता है। अच्छा, 25 जनवरी को क्यों मनाया जाता है? क्योंकि निर्वाचन आयोग की स्थापना 25 जनवरी 1950 को हुई थी।
25 जनवरी 1950 के उपरांत ही हम प्रतिवर्ष 25 जनवरी को मतदान दिवस के रूप में मनाते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? अच्छा, ये निर्वाचन आयोग के अध्यक्ष का जो नहीं, निर्वाचन आयुक्त होता है, तो निर्वाचन आयुक्त का जो कार्यकाल होता है वो पैंसठ वर्ष या छह वर्ष जो पहले पूरा कर ले। जैसे एग्जाम्पल मान लो कि अगर कोई पचास साल का व्यक्ति है तो पचास साल का मतलब छह वर्ष पहले पूरे कर लेगा, छह वर्ष तो यानी कि छप्पन साल तक रहेगा। अगर कोई व्यक्ति चौसठ साल की एज का बनता है तो उसका कार्यकाल एक साल का रहेगा। जैसे प्रथम निर्वाचन आयुक्त हमारे सुकुमार सेन थे, वर्तमान में निर्वाचन आयुक्त हमारे राजीव कुमार हैं। बात करते हैं आज के लिए इतना ही रहने देते हैं। अधिक जानकारी के लिए हमारे संस्थान से जुड़ें, हमारे चैनल से जुड़ें। Thank you.